इजरा की पुस्तर अल्भियाय दो जिनको बाबेल का राजा नवुखदनेसर बाबेल को बंधुआ करके ले गया था उन में से प्रांत के जो लोग बंधुआ इससे छूट कर येरुशलेम और येहुदा को अपने अपने नगर में लवटे वहाँ ये है ये जरुबाबेल, एशू, नहेम्याह, सरायाह, रेलायाह, मुर्देकै के बिलशान, मिस्पार, बिगैवे, शक्रहूम और बानाक के संख आए इसरायली प्रजा के मनुशों की यह गिंती है अर्थात परोश की संथान, 2172, शपत्या की संथान, 372, आरह की संथान, 775, पहत्मो आब के संथान, एशू और युवाब की संथान में से 2812, इलाम की संतान 1254, जक्त्यू की संतान 945, जक्के की संतान 760, बानी की संतान 642, बैबे की संतान 623, अजगात की संतान 1222, अदोनिकाम की संतान 666, बिगवई की संतान 2056, आदिन की संतान 454, यहिच्किया की संतान आतेर की संतान में से 98, बैसी की संतान 323, योरा की लोग 112, हाशुम की लोग 223, गिबबार की लोग 95, बैतलहेम की लोग 123, नतोपा की मनुष 56, अनातोस की मनुष 128, अजगाम वेत की लोग 42, किर्यतारिंग कपिरा और बेरोत की लोग 743, रामा और गेबा की लोग 621, सिकमास के मनुष 122, बैतल और एके के मनुष 223, नबो की लोग 52, मगबीस की संतान 156, दूसरे एलाम की संतान 1254, हारिम के संतान 320, लोद, हादीर, और उनों के लोग 725, यरिहों के लोग 345, सनाय के लोग 3630, फिर याजगो अर्थात एशु के घराने में से, यदायात हकी संतान 973, इम्मेर के संतान 1052, पशहूर के संतान 1247, हारिम के संतान 1017, फिर लेविय अर्थात एशु के संतान और कजमियल के संतान होद ब्याह के संतान में से 74, फिर गवईयों में से आपस की संतान 128, फिर दर्बारों के संतान, शल्लूम के संतान, आतेर की संतान, तलमून की संतान, अकूब की संतान, हतीता की संतान, और शौब की संतान, यह सब मिलकर 149 हुए फिर नतीन की संतान, सिहा की संतान, हसुपा की संतान, तबाओत की संतान, केरोष की संतान, सी आह की संतान, पादोन की संतान, लबाना की संतान, हगबा की संतान, अकूब की संतान, हागाप की संतान, शमयले की संतान, हानान की संतान, गिदल की संतान, गहर की संतान, रायाह की संतान, रसीन की संतान, नकुदा की संतान, गज्जाम की संतान, ठज्जा की संतान, पासेह की संतान, बैसे की संतान, असना की संतान, मुनीम की संतान, नपिसीम की संतान, बकबूक की संतान, हकुपा की संतान, हरहूर की संतान, बसलूत की संतान, महीदा की संतान, हरशा की संतान, बरकोस की संतान, सिस्रा की संतान, तेमह की संतान, नसिह की संतान, और हतीपा की संतान, फिर सुलिमान के दासो की संतान, सौते की संतान, हसो पेरित की संतान, परुदा की संतान, याला की संतान, दरकुन की संतान, गिद्देल की संतान, शपत्याह की संतान, हत्तील की संतान, पोकरे तहसे बाईस की संतान, और यामी की संतान, सबनतीन और सुलिमान के दासो की संतान 352 फिर जो तेलमेलह, तेलहरशा, करूब, अद्दान और इम्मेर से आए परन्तु वे अपने अपने पित्रों के घराने और वनिशालिन न बना सके कि इसरायल के है वह यह अर्थात, दलायाह के संतान, तूबियाह के संतान और नकूत के संतान जो मिलकर 650 थे और याजको के संतान में से हबायाह की संतान, हकोम की संतान और बरजिले की संतान जिसने गिलादी बरजिले की एक बेटी को ब्याह लिया और उसी का नाम रख लिया था इन सभोस ने अपनी अपनी वन्शावली का पत्र औरोकी वन्शावली की पोथियों में ढूंडा परंतु वे न मिले इसलिए वे अशुद्ध ठहर कर याजकपत से निकाले गए और अधिपती ने उन से कहा कि जब तक उरीम और तुम्मीम धारन करने वाला कोई याजक न हो तब तक कोई परंपवित्र वस्तु खाने न पाए समस्तमंडली मिलकर 42,360 की थी इनके छोड इनके 7,337 दास दासिया और 200 गाने वाले और गाने वालिया थी उनके घोडे 736, खचर 245, उट 435 और गधे 6,720 थे और पित्रों के घरानों के कुछ मुख्य पुरुष ने जब यहवा के भौन को जो यरुशले में है आए तब परमेश्वर के भौन को उसे के स्थान पर खड़ा करने के लिए अपनी अपनी इच्छा से कुछ किया उन्होंने अपनी अपनी पुझी के अनुसर 61, 1000 दर्क्समों सोना और 5000 माने चांदी और याजक को के योग्य एक सो अंगर खे अपनी अपनी च्छा से उस काम के एक हजाने में दे दिये तब याजक और लेविय और लोगों में से कुछ और गवय और द्वारपाल और नपीन लोग अपने नगर में और सब इस्राइली अपने अपने नगर में फिर बस गए